हेलो चैंपियन, सबसे लोगों का बहुत बहुत स्वागत है SL Champ के एक और नए वीडियो में। और गाइस इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ गाइस सेकंड टेस्ट मैच जो कि इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच गाइस देखो ये मैच न्यूलैंड्स केप टाउन में गाइस खेला जाने वाला है। और गाइस देखो दो मैचों की श्रृंखला में अभी तक एक जीरो से साउथ अफ्रीका बहुत ही आगे गई है। और गाइस देखो पहला मैच भाई हमने बहुत ही बुरी तरीके से मात खाया था, यानी कि एक इनिंग और तीस रन से भाई हम हारे थे। तो देखो यार अगर ये मैच भी हारती है तो आई थिंक देखो आ, मतलब दो जीरो से क्लीन स्वीप तो होगी होगी और आ, आगे आने वाले टेस्ट चैंपियनशिप में थोड़ा सा मुश्किल भी इंडिया के लिए बढ़ जाएगी, ठीक है भाई। यार देखो एक बात और ध्यान रखना भाई, साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में, में हराना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। बट गाइस देखो एनीवे भाई देखो बहुत सारे लोग हैं ना जो कि टेस्ट मैच को भाई खेलते ही नहीं है, तो भाई देखो बिल्कुल भाई आप बहुत गलत काम कर रहे हो, ठीक है भाई। देखो टेस्ट मैच में आप क्लीन स्वीप बहुत ही आसानी से भाई आप कर सकते हो अगर आप भाई वीडियो को ध्यान से देखोगे तो। ज़्यादा बड़ा वीडियो मेरा रहता नहीं है, पाँच से छः मिनट का भाई वीडियो है और वीडियो के एंड में मैं आपको जो टीम दूंगा भाई वो देखो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वीडियो को ध्यान से भाई देखना। और गाइस को वीडियो को आप यार लाइक कर दो भाई। देखो आप यार जो यार एक लाइक होता है और सब्सक्राइब होता है भाई, देखो यही तो यार हमारे लिए मोटिवेशन है और भाई इसमें आप बहुत कमी करते हो, ठीक है। तो भाई देखो वीडियो को आप लाइक करना। और हाँ एक बात और जो कि इंपॉर्टेंट है, अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ तो मेरे भाई कर क्या रहे हो, फटाफट से जाओ। मैं गाइस अपना लिंक है ना अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, बिल्कुल फ्रंट पे टॉप पे, तो वहां से आप जाकर सिंपली आप हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो। SL Champ पर आपको सारी टीमें बिल्कुल फ्री में हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो जुड़ना मत भूलना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी दोस्तों चलिए मैं फटाफट से पहले मैं गाइस यहाँ पर पिच रिपोर्ट में कवर करता हूँ। देखो यार जो केप टाउन है ना न्यूजीलैंड दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया पिच है और देखो एक बैटिंग फ्रेंडली पिच रहती है भाई। देखो आप बोलोगे भाई बैटिंग फ्रेंडली से क्या, यहाँ पर चौथे पांचवें दिन तो भाई देखो टेस्ट मैच में विकेट टूट ही जाती है, तो भाई देखो देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इंडियन पिच या फिर जो एशियन पिच होती है देखो ये और जो ऑस्ट्रेलियन पिच या फिर जो आ, मतलब इंग्लैंड वाला या फिर साउथ अफ्रीका की पिच होती है देखो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इंडियन पिच दोस्तों तीसरे चौथे दिन जाते जाते तक टूट जाती है, बट भाई देखो आ, जो मतलब बाहर वाली पिचेस होती हैं भाई देखो वो बिल्कुल डिफरेंस होती है। देखो यार वहाँ पर एक तो बात क्या है कि फास्टर फ्रेंडली पिच होती है और वहाँ पर चौथे दिन तक भी देखो पिच टूटती नहीं है। तो भाई आप एक बात बिल्कुल श्योर है ना कि अगर रन बनने लग गए तो भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा रन बन सकते हैं। यहाँ का दोस्तों सबसे हाई स्कोर छः सौ इक्यावन रन है, तो भाई एक, एक बात आप ध्यान रखना यहाँ पर रन बहुत बनते हैं और स्पिनर के मुकाबले फास्टर बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आप यहाँ पर लास्ट दो टेस्ट मैच का आप रिकॉर्ड भी आप यहाँ पर देख लो, लास्ट दो टेस्ट मैच में स्पिनर ने आठ विकेट और फास्टर ने यहाँ पर तिरसठ विकेट लिए हैं। तो भाई आपके लिए फास्टर सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। बाकी यहाँ पर तो आप थोड़ा सा हिस्ट्री देख लो, लास्ट उनसठ मैच में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने तेईस बार और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने यहाँ पर पच्चीस बार मैच को विन किया। या, यानी कि जो दोस्तों जो टीम यहाँ पर पांचवें और पांचवें दिन तक बैटिंग करती है वही देखो यहाँ पर मैच को विन करती है, ठीक है। बाकी गाइस जो यहाँ पर लास्ट के जो दो मैच खेले गए ना उनका भी आप यहाँ पर स्कोर दे, देख लो, थोड़ा सा स्कोर देखकर आपको ये पता चलेगा कि भाई देखो हाँ मतलब विकेट ठीक ठाक है। और देखो सेकंड इनिंग में दोस्तों यहाँ पर रन बनाना और ज़्यादा आसान हो, होता है फर्स्ट इनिंग से, मतलब बेहतर सेकंड इनिंग में ये पिच खेल दिया है, ठीक है। तो एक बार आप थोड़ा सा ध्यान रखना और एक बार और ध्यान रखना गाइस, देखो पेसर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, वो तो मैंने गाइस आपको पहले ही क्लियर बता दिया, ठीक है। तो एक बार आ, यहाँ पर हेड टू रिकॉर्ड देखते हैं, उसके अलावा फिर आपको मैं मतलब पॉसिबल प्लेइंग इलेवन भी आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो यार यहाँ पर हेड टू रिकॉर्ड में साउथ अफ्रीका और इंडिया टोटल तैंतालीस बार भिड़ी है टेस्ट मैच में, जिसमें गाइस अठारह बार साउथ अफ्रीका और पंद्रह बार यहाँ पर इंडिया विन किया। और गाइस देखो दस मैच तो ड्रॉ ही रहा है। तो भाई देखो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एक तरफा साउथ अफ्रीका ही मैच को विन कर, करती भाई देखो टक्कर यार देखो दोनों टीमों के बीच है। बट अगर आप लास्ट पांच मैच का फॉर्म देखते हो तो भाई देखो लास्ट पांच मैच में साउथ अफ्रीका तीन मैच जीत कर आ रही है टेस्ट मैच, वो भी गाइस बैक टू बैक तीनों मैच। और इंडिया दोस्तों पांच मैच में से केवल एक ही मैच विन किया और गाइस देखो लास्ट मैच तो बहुत ही बुरी तरीके से आ रही थी। तो भाई देखो इसके चलते यार हमें लगता है कि गाइस इस मैच में भी साउथ अफ्रीका मतलब वन साइड विनिंग करने वाली है। बट गाइस देखो इंडिया क्या है कि भाई हम लोग फाइट बैक बहुत ही बढ़िया, कम बैक हम लोग बहुत ही बढ़िया करने में माहिर है। तो आई थिंक देखो साउथ साउथ अफ्रीका को इस मैच में जीतने के लिए थोड़ी सी यार देखो और ज़्यादा जान लगाना होगा, ठीक है। भाई गाइस यहाँ पर आप थोड़ा सा प्लेइंग इलेवन चेक कर लो, इसमें गाइस चेंजेस क्या है। देखो चेंजेस ये है कि गाइस देखो डैन डीन एल्गर का ये लास्ट श्रृंखला रहने वाला है। तो देखो डीन एल्गर को कप्तान बना दिया गया और टेम्बा बावुमा चोटिल होने के कारण इस मैच में नहीं खेलेंगे। और इस मैच में देखो लुंगी एंगडी भी खेलने वाला है गेरलार्ड कोर्जे के प्लेस पे, ठीक है। बाकी गाइस ये ऑलराउंडर मतलब रहेंगे, सॉरी मतलब ये पूरा का पूरा ये प्लेइंग इलेवन रहेगा साउथ अफ्रीका का, ठीक है। बाकी कुछ प्लेयर ऐसे भी रहेंगे जो कि बेंच पर हैं, आप यहाँ पर नाम भी आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। वहीं गाइस देखो आई थिंक इंडियन टीम के तो गाइस प्लेइंग इलेवन है दोस्तों। देखो इंडियन टीम के प्लेइंग इलेवन गाइस देखो सेम टू सेम है। अगर गाइस इसमें चेंज होता है तो फिर एक चेंज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर गाइस देखो अश्विन के प्लेस पे रविंद्र जडेजा को देखो I think team India try कर सकती है इस मैच में, क्योंकि यार देखो अश्विन पहला मैच खेल चुका है और देखो स्पिनर के लिए कोई ज़्यादा खास है नहीं, मदद पिच से मिलता नहीं है। तो आई थिंक जडेजा एक बहुत ही बढ़िया बैट्समैन भी I think Indian team guys देखो उसे अपनी टीम में ट्राई करने वाली है। बाकी आई थिंक उसके अलावा मैं कोई यहाँ पर चेंज एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। शार्दुल शार्दुल ठाकुर बैटिंग भी काफ़ी बढ़िया कर लेता है, ठीक है। बाकी कुछ प्लेयर हैं जो कि आपको बेंच पर दिखेंगे, जिसमें दोस्तों जडेजा इस मैच को खेल सकता है, ठीक है। वहीं गाइस यहाँ पर मैं टीम की बात करूँ, बट उससे पहले मेरे भाई टेलीग्राम पर चैनल ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो जाकर ज्वाइन कर लो और टीम आपको मैं वहीं पर देने वाला हूँ। बाकी गाइस फिलहाल के लिए ये मेरी टीम है। एक बार ध्यान रखना दोस्तों, बिट पिच दोस्तों बैटिंग फ्रेंडली है और फास्टर बॉलर काफ़ी ज़्यादा मदद मिलता है इस पिच पर, तो भाई बैट्समैन और फास्टर बॉलर के साथ ही जाना। बाकी गाइस उसके अलावा मैं कोई यहाँ पर टिप्स एंड ट्रिक आपके लिए दूंगा नहीं। और कैप्टन वाइस कैप्टन अभी के लिए यार मेरा यहाँ पर मार्को यानसन और विराट कोहली रहे। बाकी अगर आप चाहो तो आप यहाँ पर डीन एल्गर के साथ भी आप देखो जा सकते हो। तो भाई ये टीम है जो जल्दी से जाओ ज्वाइन कर लो, बहुत यार बढ़िया मैच होने वाला है, आप विनिंग भी कर, कर, करोगे बहुत ही बढ़िया। बाकी दोस्तों आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को आप लाइक करना। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आपसे भाई को हमारी ओर से बेस्ट ऑफ लक।